नमस्कार नियूसर पोर्ड में आप सभी का स्वागत है मैं को आपके साथ अनुसिंग खबरों की शिर्वात इस वक्त की बड़ी खबर से करेंगे ग्यान वापी श्रिंगार गौरी मामले में सुनवाई हुई जिसमें कारबन डेटिंग को लेकर आज की सुनवाई पूरी हो गई है साथ अक्टूपर को अब मामले में अगली सुनवाई होगी जिला जज एके विश्वेश की अदालत में ये सुनवाई हुई है पिछली सुनवाई में कार्बन डेटिंग के लिए अर्जी दी गई थी और आज इस पर सुनवाई हुई मूंडे मूंडे मतिफिलना यह तो हिंदू समाच यही तो अभिशाप है हम लेकिजानिन हम पीजिलाजमें जो है उन्हों दिर चाहिए खिल कार्बन डेटिंग के अतिरिक्त, EASD या और भाई ग्यानिक प्राणि जो मानी न्याले उप्यूख समझे, साफ-साफ है मानी न्याले को उपर कहा गया है, कि वह किस प्राणाली से या कार्बन डेटिंग करे या जो अन्य प्राणी जाशों से वह करे या कार्बन डेटिंग को ही जो और नहीं दिया गया था करता हूँ साथ अक्टूबर को मानी नियाले अपना ओर्डर सुनाएगा सब्सक्राइब कुछ मांग वाली अप्लिकेशन पे साथ अक्टूबर को मानी नियाले अपना फैसला सब्सक्राइब कि मांग की है हमने सिर्फ शिवलिंग के जांच की मांग की है अधिक है ओके विशे चुके अधिवक्ता विश्णू संकर जैन जी बाहर आते हुए तो विश्णू जी आज क्या अधिक है वो बिक है उनका मंसा वो मुसल्मान पच्छी के साथ मिले हुए है इसलिए हम लोग कर आगे पढ़वाना चाहरा है हम चाहरे हैं कि आगे बढ़ी ना पाए वो बसे ही चाहरे है आप लोग को बढ़ा शुरुआ की में बदाई थी कि पांचो महिला एक साथ सुचा करती थी और एक साथ जाती थी केस भी एक साथ लेके हां चारो मैं नड़ रहे हैं हम सामने दिख रहे हम सामने आरे वो कभी नहीं सामने आ रही है अब आप लोग के कोड को वो पहले तो वो वापस ले रही थी जब हम लोग आ रहे थे पीरा उसमें घुसी तरफ बस इसको चाहरी है कि हम लोग का केस आगे बढ़ने नपर पका है हम लोग खाने के लिए दिली से आ जाएंगी वो तो वो सामने क्यों नहीं आ रही है हम उस को अपने पोटो लगा के हम लोग के सामने चारों पोटो पेस कर रही है तो हम यह कहने साथ राकी सिंग है जिन्दा है कि मर जई है कहा है सामने होई अब winner कोई नहीं हम चैनल में हम चारों का फेस मेरा निक गला है और मीठीक के दिवारा निकला मगए पर्हें कहा मरे है किया हमारे आफaciones का पहुंचाए लेकिन अता पथा नहीं और उसमें सजेशन में कारबन डेटिंग में अमने सजेस्ट किया है अब इसके एक्सपर्ट आर्केलोजिकल सर्वेया है वो आएगी अपनी बात वो रखेगी और अपने एसाब से इसका सर्वेय करें लिए साथ अक्टूबर को माने नहले अपना ऑडर सुनाएगा Si की अब्रिकेशन और वह फैसला सुरक्षित रखा है और साथ अक्टूबर को Si के इस एप्लिकेशन पर फैसला आएगा यानि एक और सर्वे के लिए हम बढ़ने आगे अगर मानिय नहीं पर्मिट करेगा तो देखे हमारे घर में कोई फूट नहीं पड़ी है एक बाद में पाँ तो विश्णु जैन है हिंदू पक्ष के बकील इनुह ने अपनी बात रखी है जो कुछ सुनवाई में हुआ पूरे आसान भाशा में आज क्या हुआ है सुनवाई के अंदर अगर बात करें तो आज पी जो तारीक थी वो दो मुद्धों को लेकर थी और दो मुद्धों में स्रोशी देख थी एक तो वंचेन की अप्रिकेशन है जिसमें अब आगे कर जो नेना आएगा वो आएगा ल पर तुनवाई हुए है और आज बनारस कोट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है और यह फैसला साथ अक्तूबर को सुनाया जाएगा ताफ तो अपर विश्णु शक्रजैन ने कहा कि जिस तरह से तमाम तरह की बाते की जा रही है तो हम फिर पर सिर्फ कार्वन लेटिंग की मांग नहीं कर रहे हैं लिट और तो साथ अक्तूबर की तारीफ होगी इससे एक बार सर्वे होगा या नहीं ये सिपिस पर सो जाएगी, क्योंकि पिछला सर्वे हुआ था, और उसके बाद एक और सर्वे, हाला कि ये वैग्यानिक सर्वे होगा, लेकिन एक और सर्वे की और कदम वरता हुआ हिंदू समाज की ओर से, और 7 अक्टूबर का अब सब को इंतेजार होगा, 1-10 के अप्लिकेशन पर भी अगली 7 अक्टूबर को सुनवाई होगी, लेकिन आपको बता दू, चीज़ अप्लिकेशन का जो पहला बिंदू था, उसके साथ ये आपको बता दू, कि हिंदू पर कि जिस्तरों से लगातार, सबरे एविपी गंगा भी जनता को बता रहा था, क और उसके बाद, जो यहां की वादीगण है, उन्होंने उनके भी रोज पर अपना भी रोज यताया, और तापतार पर ये कहा, कि हम किसी भी स्कुची से वैज्ञानिक तरीका जो भी हो, वहां पर मांग रख चुके हैं, जिस भी वैज्ञानिक तरीके से हो, उस पर इतर का तरवे कराया जाएं, और जो शिबलिंग मिला है, उसकी सुटी जो स्कुची है वो इस पर स्पस्ट हो झाएं, तो आप साथ तारीका इंतेजार होगा अनू, और साथ तारीक को फिर एक तरवे होगा, या नहीं होगा, जा आगे की तख्मीर क्या होगी, पूरी तरवसे, इ ठीक है नितिश जानकारी के लिए शुक्रिया आपका तो ये इस वक्त बड़ी खबर मिली है जहां सुनवाई आज पूरी हुई है आज की और 7 अक्टूबर को अब मामले की अगली सुनवाई होगी जहां जिला जज एके विश्वेश की अदालत में सुनवाई हुई है और सा तो वहाँ पे कमिशन की कारवाई के दोरान 16 माई को शिवलिंग मिला है उस शिवलिंग की साइन्टिफिक जांच की जाए और ASI के द्वारा एक कमिशन जारी किया जाए और 26 रूल टैने में ये CPC में कोर्ट को पावर है कि वो साइन्टिफिक इंवस्टिकेशन जारी कर सक हमारी एप्लिकेशन में इस पर श्रूप से लिखा है कारवन डेटिंग या अन्न प्रक्रिया जो भी ASI एडॉप्ट करना चाहे तो इस चीज के लिए ASI एक्सपर्ट है तो हमने मानी नैले से ये आवेदन किया है कि एविडेंस एड की सेक्शन 45 के तहर मानी नैले एक्सप पर श्रूप में आगे बढ़ते हैं एक बड़ी खबर प्रियागराज से जहां अपराधी को पकड़ने गई पुलिस पर ही हमला हो गया ग्रामिनों ने दरोगा का घेराव किया यहां पी आरवी 112 में तैनाथ दरोगा पर हमला बोल दिया गया ग्रामिनों के द्वारा हमले क अब CCTV में क्याद गूचुकी हैं तस्वीरे प्रियागराज की जहां अपराधी को पकड़ने के लिए पुलिस पहुंची थी और इस दोरान दरोगा का की घेराव कर लिया गया मौमद मोहीन हमारे संबार्दा तजुडे हैं मोहीन क्या इस्थिती है अब इस मामले में तोड़ दी गई और उन जिस तरीके से वार किया गया उससे उनके चेहरे पर चोट आई है उनका शुरुवाती गिलाज कराया गया है और ये पूरी की पूरी गटना उनकी गिरफ्तारी की जाएगे और सभी के खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगे क्या मोहीन उस अब राधी को पकड़ा गया है जिसे पकड़ने के लिए पूरी पूरी इस मामले में हो पाती है शुक्रिया जानकारी के और अब खबरों में आके बढ़ेंगे कानपूर दिहाथ से खबर जहां हाइवे पर जन्दिन मनाते युपको का वीडियो बारल हुआ है नैशनल हाइवे पर जन्दिन मनाते हुए कुछ युबक देखे 12 जोट टोल प्लाजा के पास जन दिन का केक काटते हुए युबब तस्वीरों में कैद हुए यहां हाईवे पर जन दिन की पार्टी दे रखी है साफत और पर मौत को दावर अब पर कुछ वाली के 12 जोट टोल प्लाजा का एमानला है जहां हाईवे पर किस तरह से केक काटा जा रहा है यह आप देख सकते हैं ऐसे में कोई बड़ा हादसा हो सकता था बीच सड़क पर केक रखकर काटा जा रहा है 12 जोट टोल प्लाजा के पास हाईवे पर यह तस्मीरे सामने आए जाए युको ने बीच सड़क पर केक रखकर काटा है ये एक्स्क्रूसिव तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं इसे पहले भी या ते आतनियमों को धता बताना हो या फिर सड़क पर जश्न मनाना हो ये युको की तस्वीरे पहले भी कई बार सामने आई और अब ये तस्वीर करमी में मारपीत हो गई मारपीत की अवारदाथ CCTV में कैत हो गई आग्रा रोड पर सागर मल इशवरी प्रसाद के नाम से एक पेट्रोल पंप है पेट्रोल दलवाने को लेकर ग्राहक और Caitlin में किसी बाट को लेकर विबाद हो गया जो देखते ही देखते मारपीत में तबद तो दूसरी तस्वीर बागपत की आप देख रहे हैं, यहां बदमाशों ने तमंचे की नोक पर कपड़ी की दुकान में लूट को अंजाम दिया, यहां भी लूटे रे, CCTV में कैद हुए, बताया जा रहा है कि बदमाशों ने 25,000 रुपए लूट लिये और यहां से फरार हो प्रिकी बाद आप सभी का स्वागत है, खबरों में आगे बढ़ते हैं खबर आगरा से, आगरा के कहरई गाउं में आज लोगों का गुस्सा पूट पड़ा, नाराज लोग गुटनों तक कीचड भरे गड़े में बैट कर प्रदर्शन करते देखे, लोगों का कहना है कि यहां सड़क के बीच बड़े बड़े गड़े हैं, शिकायत के बाद भी विधायक बेबी मौर्द्या यहां के लोगों की समस्या को दूर करने के लिए कुछ नहीं कर रही, और अब मजबूरन ये लोग इस कीचड में बैट कर प्रदर्शन करते न ज़राइं जनता विधायक सांसत को इसलिए चुनती है ताकि उनके छेत्र का विकास हो, लेकिन जब विधायक और सांसत चुनने के बाद, जन प्रतिनदी बनने के बाद, जब पूरी तरह से जनता से मूह मोड लेते हैं, तो ऐसे में जनता को आजिज आकर इस तरह से बैठना पड़त इस समय उत्तरप्रदेश सरकार में कैमिनेट मंत्री हैं बले ही मैडम इस समय अमेरिका में हैं अपनी बेटी के पास गई हुई हैं लेकिन यह लोग बहुत ज्यादा आजिज हैं परेशान हैं और आज किस तरीके से इन गड़ों में कहा जाए यह ऐसे बैठ कर प्रदर्शन कर रहे हैं इनका बदा यह आप इतना बड़ा कदम तफ कदम आपने उठाया है आखिर वजय क्या है वजय यह है कि यहां की जो भी परतिनीदी विदाइका है बेवी रानी मोर्या और इससे पहले हमलता दिवाकर रही मेर मैं विपिन चौधरी दिवाकर यहां का निवासी हू और मैं यह कहना चाहता हूँ कि विकास के नाम पर कोई काम नहीं है कह रही में और विदाइका जो आखि कभी आती नहीं है इससे पहले भी इमलता दिवाकर रही कभी नहीं आई चली देखना होगा इस प्रदर्शन का असर कितना हो पाता है फिलहाल ख़बरों में बस इतना है एबी पी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी